बनुसरातन धर्म कीजै श्री राम कृष्णा भगवान कीजै श्री शंकर भगवान कीजै श्री रक्ष्मी नारायर भगवान कीजै जग्नमे मैया कीजै सद्गुद तेमु राम महराज कीजै सद्गुद सर्वारन महराज कीजै सद्गुद शंती प्रकाश महराज कीजै सद्गुद हरिरास राम महराज कीजै सर्वसंतन कीजै प्रेम्ब्रकाश मंदर कीजै अम्राफर दर्वार कीजै परे निहारी छोतों पे रखे पहंजो पान सुझान बंदा इजो दमसा दम हले थो तह में थी उन जान बंदा सोजे तहके साफ सही कर मिटे मन जो मान बंदा परे निहारी छोतों पे रखे पहंजो पान सुझान बंदा साहिब तो में ये समायल जिया गुलन सुरहान बंदा पूरण गुरखा राहवठी तुं तहंजी करत पच्छान बंदा परे निहारी छोतों पे रखे पहंजो पान सुझान बंदा मन मंदर जो आहि मनोहर तह में मोहन जान बंदा कहे तें तुम मिली तहीं सा मौज सची का मान बंदा परे निहारी छोतों पे रखे पहंजो पान सुझान बंदा तुम पहंजो पान सुझान बंदा राग जिलो भजन चह परे निहारी छोतों पे रखे पहंजो पान सुझान बंदा जिले राग के इस भजन में जिग्यासुद को गुरु माराज जी सत्वदेश दे रहे हैं कि उस परितम साजन को दूर क्यों ढूंडते हो अपने अंतर में ढूंडो अपने आप को पहचानो ही जो दमसा दम हले थो तैमे थी उह जान बंदा ये जो तुमारे स्वास प्रश्वास चल ले हैं इनी में उसकी जानकारी छिपी भी है स्वासों की तरफ ध्यान दो स्वासों के साथ एकाग्र होके मन से नाम का सुम्रण करो सोजे तैंखे साफ सही कर मेटे मन जो मान बंदा अंतर के अभिमान को दूर करके स्वासों के जप के द्वारा ही उसको ढूंडो और उसको प्राप्त करो साहिब तो में ये समायल जीए गुलन सुरहान बंदा जैसे पुष्प में सुगंद समाय हुई है दृष्टी गोचर नहीं होती लेकिन पुष्प में सुगंद है उसी प्रकार से परमात्मा तुमारे अंतर में बिराजमान है पूरण गुरखां राह वठीतूं तैंजी करत पच्छान बंदा पूर्ण गुरदेव की शरण में जाकर उनसे सत मारग पूचकर उस मारग पर चलकर उस इश्वर परमात्मा को जानो पहचानो मन मंदर जो आह मनोहर तैमे मोहन जान बंदा मन रूपी जो सुन्दर मंदर है उसी में वो परमात्मा बैठे है कहे टेउं तू मिली तहीं सा मोज सची का मान सदा हिर्ददेश अरजन तिश्टती अंतर में उसका नवास है और उसको प्राप्त करके उसका दर्चन करके उससे मिल करके परम आनंद परम शान्ती को प्राप्त करके गुरु महाजी सबजन के द्वारा जिक्यासु को अपने अंतर में ही उस खोज करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं पुरापुर बाणी पड़तूं प्रेमी प्रेमसा पाय सुमत संतोश एख मियाजी खानी भर्यल जह में भावजी रस्वारु हानी वचन हंडाए पाय पद पूरण निर्बानी अंग संग थे साणी हर हंद तोसा सत्गुरु महमा आबे अंत सत्गुरते मुरामजी महमा आबे अंत ठायो जग कल्यानले प्रेम प्रकाशी पंथ अनभे पाणिय सारचो प्रेम प्रकाशी ग्रंथ पाई सगे नपार को महमा आह अनंत भगतन ले भगवन्त आयो मानश रूप में सत्गुरते मुराम के है उपकार अनंत दियामुलक जगत को श्री प्रेम प्रकाशी ग्रंथ दूबत जीव अपार है भवसंद है बेंत सेत बनायाता है पर प्रेम प्रकाशी ग्रंथ सदवारी जाओं सदावारी पर बलहार जिस वारी पर बैठके ग्रंथ रचा सुखकार वारी मर्थल जानिये वारी अम्रत धार वारी पर वानी बनी ग्रंथ हुआ साकार सागरमंथन से मिला अम्रत घट सुखराश उरमंथन से प्रगटिया ग्रंथ प्रेम प्रकाश अंध तमस का दीप लओ जों करती है नाश अंतर तम में दीप सम वानी करे प्रकाश पंथ आप का अमर है और अमर है धाम ग्रंथ आप का अमर है धन बुर्टियू राम अमरा पुर्वानी दो ब्रह्म दर्ष नी जान कविता चंद दोहा वली पांच रतन प्रधान पांच रतन मिलकर बना ग्रंथ प्रेम प्रकाश पठन मनन से होता है पंच कलेश विनाश सत्नाम चाकी प्रेम प्रकाश ग्रंथ की अमरत मै महमा मै आनंद मै करुणा वर्ष नी ब्रह्म अमरत वर्ष नी अंतर दृष्टी उनमेशनी सर्व व्याधी विनाशनी भावपाश विमोचनी कल्यान कारी ये वानी है प्रेम प्रकाश ग्रंथ में शिंधी अमरापरवानी भजन ब्रह्म दर्षनी कवितावली चंदावली और दुआवली पांच अतन है और इनका अनुवाद सरल अर्थ भाव अर्थ इस श्रंखला में किया जा रहा है तो प्रेमी गण उस वानी का अर्थ समझ कर वास्तविक सुख और आनंद की प्राप्ती करें अनंत अद्पद रहस्य से भरी हुई गुरु माराजी की वानी है कहीं पे सरल है तो कहीं पे उलट बासियां रहस्यमई वचंद इस वानी में भरे हुई हैं तो उनका भावार्थ इस श्रंखला के द्वारा प्रस्तत किया जा रहा है पढ़के समझ के मनन करके उनका लाब प्राप्द करके अपने जीवन को हम सफल बनाए